आप देख रहे हैं 36 कड का लोग प्रिये चैनल जे एक्स न्यूस 36 कड नमस्कार आप देख रहे हैं जे एक्स न्यूस 36 कड चलिए बढ़ते हैं खबर की उड़े नबालिक लड़का को भरन कर बंधक बना कर फिरोती मांगने वाले आरोपी ग्रिपतार प्रातिय बसंद बन जारे निवासी वार्डे नमबर 7 नगरपंचात अडभार चोकी अडभार आखर लिखीत रिपोर्ट दज कराई कि उसका नबालिक लड़का भुपेंद्र दिनकर एवं लड़की सोन्या दिनकर सारा स्केला जा रहे थी जैसे ही ग्राम अंडा के सुरेंद्र कुमार खुटे द्वारा उनका रास्ता रोप कर भुपेंद्र दिनकर को जब जस्ती पकड़ कर अफरन कर अपने घर ले गया एवं वहां उसे बंधाक बना कर रखा है एवं उसे छुडाने के लिए 80,000 रुपे की फिरोती रकम मांग रहा है नहीं देने पर जान से मार देने की धमकी दे रहा है कि रिपोर्ट पर आरोपी सुरेंद्र कुमार खुटे के विरुद्ध धारा 341,333,364,368,506 भारती दंडव धान के थाथ अपरात पंजीबत कर विवेशना में दिया गया घटना की कमभीरता को मद्धे नजर ततकाल वरिष्ट पुलीस अधिकारियों को अगत कराया गया पुलीस अधिकारी के दोरा अपरहीत बाला को आरोपी के चंगोल समुक्त कराने एवं आरोपी को गिरुपतार करने निदेशित करने पर उनके मार्ग दर्शन में दिनांग 26 दिसंबर को चोकी प्रभारी नवीन पटेल द्वारा टीम बना कर रवाना किया गया आरोपी सुरेंद्र कुमार खुटे के ग्राम अंडा पुहचे जहां अपरहीत बाला भुपेंदर दिनकर को हो आरोपी सुरेंद्र कुमार खुटे फिता नर्सिंग खुटे उम्रेगत तिसफवर साकिन अंडा थानमान पुह तकितime और आपनी घर में बन्दख बना कर रखा था जिसे मुक्त कराया गया आरोपी के कबजि से नाबालिक को छुड़ाया गया जालिक बेटा भुपेंद्र दिनकर उम्र 14 वर्स यंग सोन्या दिनकर दोनों तिनां 26 वारे 2021 को अड़भार से सारस्किला जा लएते जैसे समय कर्म धाई बजे ग्राम अंड़ा पहुंचे थे तभी अंड़ा निवासी सुरेंद्र मर्क फोटे द्वारा भुपेंद्र दिनक पर चौकी अड़भार में धारा 341, 343, 361, 368, 506 भादवी के दहद अपरात पनिबत करके विवेजना में लिया गया मामले की कमद्रिता को देखके हुए परिष्ट पुलिस अधिकारियों को अभगत करा गया परिष्ट पुलिस अधिकारियों की द्वारा निर्देश दे के ग्राम अंड़ा पहुँचकर आरूपी सुरेंद्र कुमार खोटे पिता नर्शियों कोटे उंडर 31 वर्सर साकिन अंड़ा की कबजे से अपरित भागत भुपेंद्र दिनकर को मुक्त कराया गया तथा आरूपी को गिरपतार कर नियाई क्रिमान में भेजा गया यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजे और बेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि आपको हर खबर की अपडेट मिलती रहे